राम राम दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने प्रिये चैनल बोलती बुक्स विथ अंजली में और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ बाल राम कथा का पार्ट आठ तो आएए शुरू करते हैं पार्ट आठ जिसका शिर्शक है सीता की खोज राम के मन में कई प्रकार के प्रश्ण थे आशंकाएं थी मारीज की माया उन्होंने देख ली थी वह चल से उन्हें कुटिया से दूर ले आया था अब क्या होगा यही सोचते हुए फेक कुटिया की ओर भागे चले जा रहे थे वापसी में एक पल भी विलंब नहीं करना चा कोड़ आये थे सीता की रखवाली के लिए अच्छा हो कि लक्ष्मन वहीं हो मारीज की मायावी आवाज उन्ह तक ना पहुची हो राम में सोचा सीता अकेली रही तो राक्षस उन्हें मार डालेंगे खा जाएंगे तब ही उन्होंने पकडंडी से लक्ष्मन को आते देखा वही हुआ जिसका राम को टर था अनिष्ट की आशंका और बढ़ गई पता नहीं सीता किस हाल में होंगी राक्षसों ने उन्हें मार डाला होगा उठा ले गई होंगे अकेली सीता दुष्ट राक्षसों के सामने क्या कर पाई होंगी कुटी छोड़ कर आने पर वह लक्ष्मन से कुरुद थे उन्होंने कुरुद पर नियंत्रण रखा लक्ष्मन का बाया हाथ जोर से पकड़ लिया डर ने दोनों भाईयों को घेर लिया था देवी सीता ने मुझे विवस्ट कर दिया भराते उनके कटू वचन मैं सेहन नही कर सका कटाक्ष और उल्हाना नहीं सुन सका मैं जानता था कि आप सकुषल होंगे आपकी सुरक्षा को लेकर मन में कोई संधे नहीं था तब भी मुझे खुटिया छोड़ कर आना पड़ा लक्ष्मन में कहा यह तुमने अच्छा नहीं किया तुम्हें मेरी आग्या का उलं नहीं करना चाहिए था अब जल्दी चलो मेरा मन चिंटित है सीता ना जाने किस हाल में होंगी कैसी होंगी मायवी राक्षसों का कोई ठिकाना नहीं राम ने चलने की गती और बढ़ा दी कुटिया अभी कुछ दूर थी पर दिखाई पढ़ने लगी थी राम ने वहीं से प पता चल गया हो कि सीता अश्रम में नहीं है कुटिया मौन रही वहां से कोई उत्तर नहीं मिला राम की बेचैनी पढ़ गई उनकी एक आवास पर कहीं से भी उपस्तित हो जाने वाली सीता वहां नहीं थी अनुपस्तिती बोलती कैसे राम की आवास पेडों से टकरा कर हवा में विलीन हो गई कुटिया के शून में समा गई राम पुकारते रहे उत्तर में उन्हें हर बार सन्नाटा ही मिला चुपी हर ओर थी हर दिन हवा में जूलने वाले पत्ते शान्त थे लताएं गुमसुम पड़ी हुई थी चिडियों की चाक लुप्त थी कुटिया के निकट गुमने वाले पशू पक्षी चुप खड़े थे सब इस्तब्ध राम भागते हुए आश्रम पहुचे कुटिया में जा कर देखा सीते सीते पुकारते हुए उन्होंने आस पास की हर जगए देखी पेडों जाडियों के पीछे गए उन इस्थानों की और भागे जहां सीता जा सकती थी सीता का कहीं पता ना था शोक से व्याकुल ग्राम रोने लगे सीता से पिछूरना उनके लिए असैनी अगात था वे सुद्बुद भुला बैठे विरह में वो गुदावरी नदी के पास गये उस से पूछा तुमने सीता को कहीं देखा है नदी ने कोई उत्तर नहीं दिया वे पंचवटी के एक एक व्रिक्ष के पास गये सबसे पूछा कोई सीता का पता बता दे हाती के पास गये शेर से पूछा फूलों के पास रुखे चटानों पथरों से प्रश्न किया शोक संतप्त राम भूल गये कि चटाने नहीं बोलती पेड़ पौधे बात नहीं करते उनकी भाशा मौन है उनके उत्तर भी मौन है राम की मानसिक स्थिती वे चिपत जैसी थी एक बार उन्हें लगा कि सीता वहीं है कुटिया के पास अभी भाग कर पेड़ के पीछे चिप गई है उन्हें खिजाने के लिए मेरे साथ परी हास मत करो सीते राम उस पेड़ की और दौल पड़े वहां कोई नहीं था वे निराश होकर पेड़ के नीचे बैट कै राम का दुख लक्षमर से देखा नहीं जा रहा था उनका वेवार सहन नहीं हो रहा था और राम के निकट गए विलाप करते राम ने कहा मैं सीता के बिना नहीं रह सकता तुम आयोधिया लौड जौल लक्षमर मैं वहां नहीं जाऊंगा यहीं प्रान दे दूँगा मैं सीता के साथ आया था उसके बिना कैसे लोटूंगा नगरवासियों को क्या मुध दिखाऊंगा तुम जाओ मुझे यहीं छोड़ दो आप आदर्श पुरुश है आपको धैर रखना चाहिए इस तरह दुख से कातर नहीं होना चाहिए हम मिलकर सीता की खोज करेंगे वे जहां भी होंगी हम उन्हें ढूंड निकालेंगे सीता हमारी प्रितिक्षा कर रही होंगी लक्षमण ने उन्हें धांडस बंदाते हुए का राम शान्त हुए पर थोड़ी ही देर में हाँ प्रिये कहते हुए पुना विलाप करने लगे इसी बीच आश्रम के आस पास बटकने वाला हिरनों का एक जुंड राम लक्षमण के निकट आ गया राम को लगा कि हिरन सीता के बारे में जानते हैं उन्हें कुछ बताना चाहते हैं हे इम्रिग तुम ही बताओ सीता कहा है राम ने पूछा हिरनों ने सिर उठाकर आसमान की और देखा और दक्षिर दिशा की और भाग गए राम ने संकेत समझ लिया उन्हें सीता की खोज दक्षिर दिशा में ही करनी चाहिए उन्होंने लक्षमण से कहा हिरन उसी और गए है वन ने भटकते हुए उन्होंने एक तूटे हुए रत के टुकड़े देखे मरा हुआ सार्थी और मृत घोड़े भी थे वन में रत का क्या प्रियोजन उसके तूटने का क्यार्थ राम अस्तमंजस में पड़ गया लगता है थोड़ी देर पहले यहां संगर्ष हुआ है लक्षमन ने का यह पुष्प माला वही है जिसे सीता ने वेडी में गूत रखा था निश्चित तोर पर सीता राक्षसों के चंगल में फस गई है यह माला संगर्ष के दोरान वेडी से तूटकर गिरी होगी पर यह रत कैसे तूटा राम सोचने लगे सीता की संगर्ष से यह नहीं तूट सकता अवश किसी ने राक्षसों को चुनौती दी है उनसे युद किया होगा वहां से थोड़ी ही दूर राम ने पक्षी राज जटायू को देखा पंक कटे हुए लहु लुहान अंतिमसा से गिनते हुए हे राजकुमार सीता को रावण उठा ले गया है मेरे पंक उसी ने काटे सीता का विलाब सुनकर मैंने रावण को चुनौती दी उसका रत तोड़ दिया सार्थी और गोडों को मा डाला स्वेम रावण को गायल कर दिया पर मैं सीता को नहीं बचा सका रावण उन्हें लेकर दक्षन पश्चिम दिशा की और उड़ गया कहते कहते जटायू ने प्रान त्याग दिये राम ने आगे बढ़ने से पहले जटायू की अंतिम क्रिया की वह सोचते रहे पच्छताते रहे यह कैसा विदान है मैं तो कश्ट में हूँ ही मेरी साहता करने वालों को भी इतना कश्ट राम की आखे नम हो गई उन्होंने जटायू को अंतिम बार प्रणाम किया जटायू ने सीता के बारे में महत्रपून सूचना दी थी रावन का नाम बताया दिशा बताई जिधर सीता को लेकर वह गया राम जटायू की चिता के पास मौन खड़े थे यह समय विलाप करने का नहीं है हमें तुरंत दक्षन पश्रिम दिशा की और जाना चाहिए और कठिन राम और लक्षमन को लगभग हर दिन राक्षसी आकर्मनों से जूजना पड़ता अनेक कठिनाईयां आई अवरोध मिले दोनों राजकिमार प्रतेक बाधा पार करते चले गए उनके सामने लक्ष स्पच्ट था दिशा तै थी उन्हें कोई नहीं रोक सकता था वन मार्ग जितना कठिन होता गया उनकी दृणता बढ़ती गई वनवासी राजकिमार प्रती दिन सुबह उड़ते और दक्षन दिशा की और चल पढ़ते एक दिन ल्यात्रा के प्रारंब में ही एक विशाल काई राक्षिस ने उन पर आकर्वन कर दिया उसका नाम कबंद था कबंद देखने में बहुत डरावना था मोटे मास पिंड जैसा गर्दन नहीं थी एक आँख थी दात बहर निकले हुए जीब साप की तरह लंबी और लपलपाती हुई राम लक्ष्मण को देखते ही कबंद प्रसंद हो गया उसने दोनों हाथ पहलाए एक एक हाथ से दोनों भाईयों को पकड़ कर हवा में उठा दिया उसे मन मांगा अहार मिल गया था बैठे बिठाए वह अपने शिकार को भुजाओं में लपेट कर मुझ तक ले जाता इससे पहले ही राम लक्ष्मण ने अपनी तलवारे निकाल ली एक छटके में कबंद के हाथ काट दिये उसके हाथ धर्ती पर गिर पड़े कबंद उनकी शक्ती और बुद्धी पर आश्यर चकित रह गया कौन हो तुम दोनों ? हम अयोधिया के महराज दश्यत के प०्र हैं, राम और लक्ष्मा रामन ने राम की पत्नी सीता का हरन कर लिया है हम उन्ही की खोज में निकले है राक्ष्स कबंद ने राम के बारे में सुन रखा था साक्षात उन्हें देखकर प्रसंद हो गया उसने कहा मैं सीता के संबंद में कुछ नहीं जानता लेकिन तुम दोनों की साहिता का उपाए बता सकता हूँ मेरा एक छोटा सा आग्रह सुईकार करो तो मेरा अंतिम संसकार राम करें राम ने इस पर सहमती व्यक्त की तो कंबंद बोला आप दोनों पंपा सरोवर के निकट रिश्यमूग परवत पर जाएं वह वानर राज सुग्रीव का छेत रहें वे निर्वासित जीवन वैतीत कर रहें सुग्रीव से मदद का आग्रह कीजिए उनके पास बहुत बड़ी वानर सेना है सुग्रीव के वानर सीता को अवश्य खोज निकालेंगे कंबंद की सांस तूटने लगी उस का अंत निकट था राम और लक्षमर को अपने निकट पुलाते हुए उसने कहा पंपा सरोवर के पास मतंग रिशी का आचरम है वहीं उनकी शिश्या शबरी रहती है आगे जाने से पूर सबरी से अवश्य मिलने यही बोलते बोलते कबंद ने प्रांग त्याग दिये राम ने अपना वचन पूरा करते हुए उसका अंतिम संस्कार किया और पंपा सर की ओर चल पड़े कबंद की बातों से राम को बहुत धांडस हुआ सीता तक पहुचने की आशा बल्वती हुई राम को सुग्रीव की शंता और उसकी वानर सेना की शक्ती का पता था वे जल्दी सुग्रीव तक पहुचना चाहते थे रिश्यमूग परवत का रास्ता पंपा सरोवर होकर जाता था पंपा सर का प्राक्तिक सौंदर अद्बुद था मतंग रिशी का आश्रम उसी सरोवर के किनारे था लताकुंज से घिरा हुआ सरोवर का पानी मीठा था शबरी की कुटिया आश्रम में ही थी वह रिशी की शिश्या थी उनकी आयू बहुत हो गई थी जर जर काया लेकिन आखें ठीक थी हर पल राम की प्रतिक्षा में खुली हुई रिशी ने उसे बताया था कि एक दिन राम आश्रम में अवश्य आएंगे और उससे मिलेंगे राम को आश्रम में देखकर शबरी बहुत प्रसन हुई उनकी आवभगत की सेवा की खाने को मीठे फल दिये रहने को जगे दी उसकी आखें त्रिप्थ हो गई राम ने उससे सीता की संबंद में पूछा आप सुगरीव से मित्रता करिये सीता की खोज में वह अवश्य सहायक होगा उसके पास विलच्छन शक्ति वाले बंदर है शबरी ने राम को आश्रम किया अगले दिन राम रिश्यमूख परवत चले गए उनकी व्याकुलता अब और घट गई मन की शांती लौट आई तो दोस्तों यहाँ पर बालराम कथा का आठवा पार्ट समाप्त होता है और अगले शनीवार में एक बार फिर से आपके समक्ष प्रस्तुत होंगा और हम सुनेंगे अगला पार्ट जिसका शीर्शक है राम और सुग्रीव तब तक रखें अपना बैतर ख्याल राम राम